नमस्ते पढ़ाओं मैंकी साइड लेलियादू एक कोई वीडियो वाइरेल होड़ा है मेरे शूट का तो सबसे पहले तो श्मापरार्थी हूँ मैं जिनको भी बुरा लगा है बट ये बुरा लगने माली बात इसलिए नहीं है क्योंकि हम लोगों ने तो खोदी मंदिर के परवेश में हमारे फिली में एडाय लग है कि जूता खोल के उपर चड़ो और वो सारी चीज़े मैंने दूसरे इंगल से कोई फोटो लेकर या वीडियो लेकर उसको पोस्ट किया है कि हम लोगों ने दो लोग गेट खीचने के लिए मंदिर के अंदर से रखा था रसी बान के तो और हमारा दे वो नहीं है हमारा दे मैं उस दे से आता हूं यहां सुटिंग करने मुंबई छोड के इतने सारे पडूसर का खर्चा कराने मैं अपने यूपी के लोगों के लिए आता हूं कि कम से कम हमारे तरफ से जितना रोजगार मिल सके यूपी के लोगों को हमारे अपने लोगों को तो हमारी कोशिस ये है और उसको गलत जो भी लोग उसको गलत तरीके से ले रहे हैं पहले से आप पैसा मत लेजेए क्योंकि आस्था हमें समझ में आती है और आस्था का गरीमा क्या है हम कोई नदान नहीं और हम कोई इतने भी ठीक है हम पढ़े लिखे नहीं लेकि समाज की आईना को जानते हैं कि समाज का मतलब क्या होता है, भगवान का मतलब क्या होता है, तो ऐसा नहीं है, वो एक सिनेमा का सीन है, कि हम गेट के अंदर आ रहा है, तो उसको खीचने वाले हैं, शरिफ मैंने एक्षन किया है, वो एक रूल है, वो एक एक्षन है शरिफ, ऐसा नहीं पर यहां सोटिंग करने आते हैं कि कम से कम हमारे यूपी के लोगों को हमारे अपनों को रुजगार मिले और यहां पर चीजे बड़ी हो जो दुनिया बाहर कमाने जा रही है वो यहां पर कम से कम अपने घर परिवार को चलाए तो प्लीज मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूं क कि आप लोग ऐसी चीजों को ना बढ़वा दें और ऐसा ना सोचे हमारा ऐसा कुछ नहीं है कि हमें आस्ता समझ में नहीं आती है हमें समझ में आती है आस्ता भगवान का मतलब भी पता है हमें तो प्लीज गलत एंगल से किसी वीडियो को आप वाइरल मत करिए आप पूरा तो प्लीज आप उसे इसको बढ़वा ना दे और जितना अस्ता आप समझते है उतना अस्ता हमें भी समझ में आती है भगवान का मतलब हमें भी समझ में आता है तो प्लीज थैंक यू सो मच जितने भी लोग मुझे प्यार करते हैं लवी आ य